हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। Home chef Reshma Khan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे विलेज स्टाइल लड्डू बनाएंगे, वो भी भुना चना दाल के। बहुत ही मज़े के बनते हैं, बहुत ही इजी रेसिपी है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर ली हूँ एक कढ़ाई, इसमें डालेंगे हम हाफ कप मूंगफली। इसको लो फ्लेम पे हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना है वरना कच्चे रह जाएंगे। तो लो फ्लेम पे करेंगे हम, तभी इसका टेस्ट अच्छा रहेगा। इसको भूनने के बाद हम इसका छिलका भी निकाल लेंगे। चलिए देखिए ये भुन चुके हैं। ऐसा करने से इसका छिलका निकल जाना चाहिए, तो इतना इनफ है। और इसमें डालेंगे हम दो टेबलस्पून तिल, सफ़ेद तिल लिया है मैंने, इसको भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ज़्यादा नहीं भुनना है, सिर्फ दो मिनट के लिए भुनना है। और लेंगे एक मिक्सी जार, उसमें डालेंगे हम सबसे पहले भुना चना दाल, इसको फुटाने भी कहते हैं। देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं इसके लड्डू, बहुत ही जल्द बनते हैं। इसको हम फाइन सा पाउडर बना लेंगे। देखिए हमने फाइन सा पाउडर बना लिया है। अब एक बर्तन में हम इसको निकाल लेंगे। आपने सभी तरह के लड्डू खाए होंगे, इस तरह भी बना के देखिएगा। हाफ कप लेंगे हम मूंगफली के दाने, जो हमने ड्राई रोस्ट कर लिया था, उसका छिलका भी निकाल लिया है। इसको दरदरा पीसना है, ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है। देखिए इतना दरदरा रखना है, तभी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। ये भी हम इसमें डालेंगे बर्तन में। ये डालने के बाद हम डालेंगे सूखा खोपरा, ड्राई कोकोनट हमें कद्दूकस कर लिया है, हाफ कप वो डालेंगे। दो टेबलस्पून जो सफ़ेद तिल लिया है उसको ड्राई रोस्ट कर लिया है, वो भी डालेंगे हम। पिंच ऑफ सॉल्ट डालेंगे, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, नमक थोड़ा डालने से अच्छा बढ़िया रहेगा। और आधा टीस्पून डालेंगे इलायची पाउडर। हम लेंगे इधर एक कप गुड़, इसको हम चाशनी बना लेंगे। एक कप ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, इसका मेज़रमेंट परफेक्ट है। और वन फोर्थ कप पानी डालेंगे हम, ज़्यादा पानी नहीं डालना है हमें, एक तार दो तार नहीं, चिपचिपी सी सिर्फ चाशनी बनानी है। बहुत ही जल्द बन जाती है। देखिए इतनी चिपचिपी सी चाशनी है, इसको हम छान लेंगे। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, सब्सक्राइब बटन दबाइएगा। चलिए थोड़ा थोड़ा डालकर सबसे पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद, अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें गरम ही डालना है। डालकर थोड़ा थोड़ा डालकर इसको अच्छे से मिक्स करना है। आपको पता चल जाएगा कि कितना परफेक्ट है ये मेजरमेंट। थोड़ा थोड़ा ऐसा ही करके हम डालेंगे। अब हाथ की मदद से इसको अच्छे से मिला लेंगे। चम्मच से उतना अच्छा नहीं होगा तो हाथ से मिला लेंगे। थोड़ा गर्म है, देख के बनाइएगा। अच्छे से मिलाने के बाद देखिए लड्डू बनना स्टार्ट हो चले हम इसको लड्डू बना लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद कितने आसानी से इसके लड्डू बन जाते हैं। आप इसको आराम से पंद्रह दिन, दस दिन रख के भी खा सकते हो। देखिए कितने परफेक्ट से लड्डू बन चुके हैं। बढ़िया दिख रहे हैं ना? खाने में भी उतने टेस्ट रहेंगे। इसी तरह से हम सभी लड्डू को अच्छे से लड्डू को बना लेंगे। और थोड़ा दरदरा हो चुका है तो फिर हम इसमें बची हुई चाशनी भी ऐड कर सकते हो। ज़्यादा झंझट वाला काम नहीं, सिर्फ आधे घंटे में बन जाएंगे। देखिए इसी तरह से सभी लड्डू हम बना लेंगे। और थोड़ी चाशनी है, आप चाहे तो मिला सकते हो। चलिए मैंने लड्डू बनाकर रख लिया है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए कितने बढ़िया से लड्डू बनकर तैयार है। विलेज स्टाइल एक टाइम ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े के, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। सभी तरह के लड्डू खाए होंगे आप, इस तरह से बनाकर एक बार ट्राई कीजिएगा। चलिए वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.